आज की रेसिपी मूंग की दाल के मालपुआ, एकदम सॉफ्ट, स्पंजी और रस से भरे हुए, मुंह में रखते ही घुल जाएंगे। और इसके लिए इंग्रेडिएंट तो हमेशा ही आपके घर में रहते हैं। नमस्कार, NishaMadhulika डॉट कॉम में आपका स्वागत है। तो शुरू करते हैं। आधा कप धुली मूंग की दाल, पीली दाल भी बोलते हैं इसे, वज़न में 100 ग्राम। इसे अच्छे तरीके से धोया और घंटे भर के लिए पानी में भिगो दीजिए। ये भीगी हुई दाल पूरी डबल हो गई है और एकदम सॉफ्ट भी हो जाती है, काटें तो कट जाएगी। पीसने के लिए जार में डाल दीजिए, लेकिन पानी की बजाय इसे दूध से पीसेंगे। तो ये एक कप भर के दूध ले लिया है, थोड़ा सा डाल दीजिए, 2-3 टेबल स्पून, और हल्का दरदरा पीस लीजिए। ये दाल पिस गई। ये आधा कप गेहूं का आटा, वज़न में 75 ग्राम। इससे टेस्ट भी बढ़ता है और बहुत अच्छी बाइंडिंग आ जाती है। तो पहले इसे मिक्स कर लेते हैं। पूरा आटा डाल दीजिए आधा कप। दूध को जार में डाल के ले लेते हैं तो दाल सारी जो भी चिपकी है वो निकल आएगी। अब इसे अच्छे तरीके से गुठलियाँ ख़त्म होने तक घोल लीजिए। एक साथ सारा दूध मत डालिए, थोड़ा-थोड़ा करके डालिए। इन्हें मिला लिया, काफ़ी गाढ़ा बैटर दिख रहा है। अभी इसे पतला करेंगे तो दूध डालिए और मिलाइए। अभी भी बैटर गाढ़ा है। ये पूरा कप दूध मिला लिया इसमें हमने। अब इसमें डाल दीजिए 2 टेबल स्पून Sugar. इससे थोड़ी सी मिठास आ जाएगी और मालपुओं का कलर भी अच्छा आएगा। और बढ़िया सी खुशबू और टेस्ट के लिए 3 इलायची कूट कर ले लिए। कंसिस्टेंसी पोरिंग है, अगर गाढ़ा लगा तो बाद में भी दूध मिला सकते हैं। अब इस बैटर को आप 10 मिनट के लिए ढककर रख दीजिए। तब तक चाशनी बना लेते हैं। तो बर्तन में डाल दीजिए 1.5 कप चीनी, 300 ग्राम, और ये 1.5 कप पानी, फ्लेम ऑन, और अब खुलने तक इसे कुक कर लीजिए। थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहिए ताकि बर्तन के तले में लगे ना। चीनी ऑलमोस्ट घुल गई है। अब इसमें डाल दीजिए ये 3-4 crushed इलायची और 10-12 केसर के धागे। केसर ऑप्शनल है, अगर आप नहीं चाहें तो नहीं डालें। चीनी घुलने के बाद 6 मिनट उबाल लिया और इसमें हमें तार वगैरह देखने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। जैसे आप ऐसे करें तो चिपचिपापन आना चाहिए। चाशनी बन गई और अब इस पर पुए तलने के लिए कढ़ाई रख लीजिए। थोड़ा सा ऑयल डाल दीजिए, बहुत ज़्यादा भर के नहीं डालनी है कढ़ाई। ऑयल या घी कुछ भी ले सकते हैं ना तलने के लिए। ऑयल ले रहे हैं तो रिफाइंड होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग फ्लेवर वाला ऑयल नहीं होना चाहिए। और बैटर को रखे भी 10 मिनट हो गए हैं, ये भी तैयार हो गया। कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी लग रही है मुझे, थोड़ा सा दूध और मिला लेते हैं, बस 2 टेबल स्पून।
एक कप दो टेबलस्पून दूध इसमें यूज कर लिया। बैटर अगर गाढ़ा रहेगा तो पुए थोड़े मोटे बनेंगे और ज़्यादा पतला हो गया तो फिर बहुत ज़्यादा पतले हो जाएंगे। कंसिस्टेंसी एकदम पोरिंग है, नाप कर दूध ले लीजिए, आपको दिक्कत बिल्कुल नहीं आएगी। जो दाने वाली चीनी ऐड की थी वो भी घुल चुकी है। अब लास्ट में डाल दीजिए एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर, लेवल करके लीजिए, ज़्यादा नहीं। इससे हमारे पुए बहुत ही स्पंजी, सॉफ्ट, बहुत बढ़िया बनेंगे। पूरा मिलने तक घोल लीजिए। इसके जो बबल्स से दिखाई दे रहे हैं वो नहीं दिखाई देने चाहिए। अच्छी तरह से मिल गए। अब ये रेडी है। ऑयल को चेक कर लेते हैं। एक ड्रॉप डाल देते हैं बैटर की। सिक रही है, चारों ओर बबल भी निकल रहे हैं। अब ऑयल गरम है। मालपुए तलने के लिए ऑयल मीडियम गरम होना चाहिए और फ्लेम लो मीडियम। जितना बड़े आपको पुए बनाने हैं उसके हिसाब से, और चमचे से इस तरीके से एक ही जगह डालते जाइए, वो अपने आप बड़ा हो जाता है। कि पुआ काफ़ी फूल रहा है और चारों ओर देख रहे हैं आप, छोटे-छोटे होल आ रहे हैं, यानी बहुत ही स्पंजी बनेंगे ये। लो मीडियम फ्लेम पर इसे सेकने दीजिए। थोड़ा सा ऑयल भी आप इस तरीके से ऊपर डाल सकते हैं। किनारे से ये ब्राउन झलकने लगा और काफ़ी फूल भी गया है। अब इसे पलटते हैं। दो स्पैचुला का सहारा ले लीजिए, इस तरीके से एक आगे की ओर लगा लें ताकि वो जल्दी से तेल में झपाक से गिर ना जाए। अब कढ़ाई में थोड़ी सी जगह मिल गई है तो दूसरा भी पुआ इसी तरीके से डाल दीजिए और इसे दूसरी ओर भी देखते हैं, दूसरी ओर भी लाल सिक गया, बस इसे निकाल लीजिए। तो दो स्पैचुला के बीच में इस तरीके से रखिए, ऑयल निचोड़ दीजिए और ये गर्मा गर्म ही चाशनी में डाल दीजिए। अब इसे किनारे कर देते हैं। एक और के लिए जगह है तो एक और डाल दीजिए। जितनी कढ़ाई में जगह हो उतने पुए डाल दीजिए। और इन पुओं को तलने के लिए आप प्लेन तले वाली कढ़ाई लीजिए और जब किनारे ब्राउन हो जाए तब पलट दीजिए। ध्यान रहे इन्हें लो मीडियम फ्लेम पर ही तलिए, तभी ये बढ़िया से अंदर तक अच्छे से सिकेंगे। और ये सिक गया, इसे निकाल लीजिए। जो सिकते जाएंगे उन्हें निकालते चलिए और तुरंत के तुरंत चाशनी में डाल दीजिए। जो पुए चाशनी को सोख चुके हैं, भर गए हैं चाशनी से, उन्हें आप निकाल लीजिए। प्याले में दूसरे पुए डालने के लिए जगह बन जाएगी। और चाशनी के चमचे और ऑयल के स्पैचुला दोनों अलग रखिए, मिलने नहीं चाहिए आपस में। ये सारे मालपुए हमने तल लिए और इतने डो से 20-22 मालपुए बने हैं। बहुत जल्दी तल गए हैं और ऑयल हमने इतना कम लिया था, उसमें से भी ऑयल काफ़ी बचा हुआ है। इन्हें तलने में बहुत कम ऑयल लगा है। सभी मालपुए को अच्छे से चाशनी में डुबो लिया। थोड़ी सी और चाशनी इनके ऊपर और थोड़े से बादाम कतरन।
और थोड़ी पिस्ता कतरन। जो भी ड्राई फ्रूट आप डालना चाहें वो डाल दीजिए। मूंग की दाल के मालपुए बन गए और देखकर ही लग रहा है ना कितना अच्छा कलर है, कितना बढ़िया टेक्सचर है और टेस्ट इतना अच्छा है कि आप एक मालपुआ खाएंगे तो दूसरा खाए बिना रह ही नहीं पाएंगे। आपका जब भी मीठा खाने का मन हो तब आप इन्हें फटाफट बना डालिए, मेहमानों के लिए बनाइए, किसी पार्टी के लिए बनाइए, सभी को बहुत पसंद आएंगे और बनाने में कोई दिक्कत नहीं। जब आप इसका घोल बना रहे हैं तब सारी चीज़ें नाप कर लीजिए। घोल को थोड़ा सा पतला ही रखना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं। गाढ़ा घोल होगा तो मालपुए बहुत ज़्यादा मोटे बनेंगे और अगर ज़्यादा पतला हो जाए तो मालपुआ जैसे ही आप ऑयल में डालेंगे वो बहुत पतला होके बिखर भी सकता है। तो गाढ़ा है तो थोड़ा दूध मिला लीजिए और अगर पतला हो गया है तो थोड़ा सा आटा मिला लीजिए। और चाशनी बना रहे हैं तो चीनी और पानी नाप कर लीजिए। चीनी के बराबर पानी लेना है। चीनी घुल जाने के बाद पाँच छः मिनट तक चाशनी को उबाल लीजिए। थोड़ी सी चिपचिपी होनी चाहिए, बहुत अच्छी चाशनी बन जाएगी। आपको कुछ भी तार वगैरह देखने की ज़रूरत नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। और जब आप मालपुए तलने के लिए डालें तो ऑयल मीडियम गरम हो और फ्लेम लो मीडियम हो। आप बहुत अच्छे मालपुए बनाएंगे। इन्हें आप फ्रिज में रखकर पूरे एक सप्ताह तक खा सकते हैं। तो आप इन्हें फटाफट बनाइए, खाइए और बताइए कैसे लगे। और ये भी बताइए कि मुझे आपके लिए और क्या बनाना है। अगर मेरा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ तुरंत कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मेरी नई रेसिपीज के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। लाइक और शेयर भी कर दीजिए।